गुड मॉर्निंग सभी मित्रों को। साथियों, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपके सभी सवालों के जवाब लेने जा रहा हूं जो आपने कमेंट के माध्यम से हमसे पूछा है। सबसे पहले मैं मालिक राम के सवालों के जवाब दे देता हूं। इनका सवाल है सवाल है सर आपने जो भी पढ़ाया है बिल्कुल भी नहीं फंसा। तो देखिए साथियों, मैं सबसे पहले मालिक राम जी के इस सवाल के जवाब दूं तो आप जिस भी क्लास में जो भी आपके साथी पढ़े होंगे पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये फीस देकर, आप उनसे पूछिए सहायक शिक्षक में उनका कितना फंसा। साथियों, किसी का पढ़ाया नहीं फंसा है। वजह यह है क्योंकि व्यापम इस बार प्रश्न ही ऐसा पूछा था। शिक्षण शास्त्र न तो पर्यावरण में शिक्षण शास्त्र आया, न ही आपका गणित में शिक्षण शास्त्र आया है। किसी भी विषय में हम चाहे शिक्षक की बात कर लें, सहायक शिक्षक की बात कर लें, शिक्षण शास्त्र इस बार आया ही नहीं। दूसरी बात, यदि आप शिक्षक में हमारा जाके देखिए, गणित में सभी फंसे हुए हैं। जो टॉपिक हमने बताया, जो क्वेश्चंस बताए हैं, कई क्वेश्चंस भी आपको वहां से मिल जाएंगे। सहायक शिक्षक में आपका पर्यावरण भले ही नहीं आया, कंप्यूटर का आप जो पढ़े होंगे, जो साथी देखेंगे पूरा पूरा उसमें से आया हुआ है। अन्य विषय भी आया हुआ है, जैसे हिंदी की मैं बात कर लूं, जो भी हमने बताया हुआ है। पर्यावरण, देखिए बाल विकास की भी अगर मैं बात करूं तो बाल विकास भी साथियों आपका टॉपिक से ही क्वेश्चन आया है, जिन टॉपिक्स को हमने डिस्कस करवाया था। प्रश्नों का स्तर, प्रश्नों के पूछने का स्तर अलग होता है, लेकिन वो चीज़ें तो इंक्लूड हो जाती है जो चीज़ें पढ़ाया जाता है। और इस बार आप किसी भी बड़े यूट्यूब को या किसी भी बड़े कोचिंग क्लास को यदि आप ब्लेम करेंगे तो वो बिल्कुल गलत है साथियों, क्योंकि सहायक शिक्षक के प्रश्नों से आप सभी साथी अवगत होंगे। चलिए मैं बात करूं यहाँ पर अन्य सभी के कमेंट्स की, तो मैं सबके कमेंट्स लेने का प्रयास कर रहा हूं, एक एक करके सभी के कमेंट ले रहा हूं साथियों। TET भी जरूरी है, ठीक है, CTET, CGTET जो भी रहे, TET की योग्यता आपके पास होना बेहद ज़रूरी है। फंड, चलिए एक और सर का कमेंट है, सर जनरल फीमेल 72 आ रहा है। देखिए यहाँ पर कट ऑफ की यदि मैं बात करूं साथियों, कितना कट ऑफ जाएगा, तो एग्जैक्ट कट ऑफ की बात करना, इसलिए मैं एक दोनों के बीच की कट ऑफ की मैं बात करता हूं, ठीक है भाई।
एग्जिट की कभी मैं बात नहीं करता, ठीक है। कास्ट सर्टिफिकेट ऑफलाइन वाला है, मान्य होगा। देखिए कास्ट सर्टिफिकेट ऑफलाइन वाला भी मान्य होगा, क्यों नहीं होगा साथियों? आप स्वयं इस बात को सोचिए, अंदाजा लगाइए। पिछली भर्ती, अभी ऑनलाइन तो काफ़ी समय हो गया ना बन रहा है, पिछली भर्ती में भी जब ऑफलाइन चला था तो इस बार क्यों नहीं चलेगा भाई? जब हम जिस टाइम में पढ़ रहे थे उस टाइम में ऑफलाइन बनता था और हम उस वक्त के साथी हैं तो हमारा ऑफलाइन वाला ही चलेगा। अब बन रहा है ऑनलाइन, तो अब, अब जो पास हो रहे हैं, अब जो बनवा रहे हैं ना, उसका ऑनलाइन ही चलेगा। समझ रहे हैं ना इस बात को भाई? जिस समय एमपी बोर्ड था और एमपी बोर्ड से दसवीं पास किया है, उसको सीजी बोर्ड की सर्टिफिकेट थोड़ी मिलेगा जी, नहीं मिलेगा भाई। तो वो एमपी बोर्ड भी चलता है, है ना, उस समय एमपी बोर्ड था, तो यही है इसका हाल, ठीक है। अनुप्रमाणन फॉर्म जो है आप वेरिफिकेशन के वक्त बनवाएंगे, ठीक है। वेरिफिकेशन होगा उस समय निर्देश जारी होगा, दिशा निर्देश विभाग द्वारा जारी किया जाएगा, उसके बाद आप अनुप्रमाणन फॉर्म बनवाएंगे। और मैंने वीडियो में CGTET CTET का मेंशन नहीं कर पाया था, उसके लिए क्षमा चाहूँगा साथियों। CGTET CTET की योग्यता जरूरी है। ये देखिए, हाँ, दिनेश बंजारे सर का कहना है यदि डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक मैं एनओसी दे पाया, नहीं दे पाया। देखिए एनओसी तय तिथि के पहले का होना चाहिए भाई, रिजल्ट जारी होने के पहले का एनओसी होना चाहिए। यदि आप बाद के एनओसी जमा करते हैं तो आप अपात्र हो जाएंगे, ठीक है। मुझे आपसे पर्सनली बात करनी है, पर्सनली बात के लिए मैसेज कीजिए, ठीक है। हाँ चलिए, इंटीग्रेटेड कोर्सेस बीएससी बीएड वाले कैसे भरेंगे ये बता दीजिए। हाँ देखिए, इंटीग्रेटेड कोर्सेस जिन्होंने किया हुआ है उनको सभी कक्षाओं की अंक सूची एवं उसकी छाया प्रतियां की जरूरत होंगी साथियों। बीएससी प्लस बीएड इंटीग्रेटेड की आपके पास अंक सूची है, आप उसको आपको शो करना पड़ेगा, ठीक है भाई। मार्कशीट ओरिजिनल नहीं चाहिए होता सर, ये कॉमन सी सोच होती है भाई। कौन सी जगह में ओरिजिनल मार्कशीट जमा होता है? कहीं नहीं होता। ओरिजिनल मार्कशीट आपका सिर्फ वेरिफिकेशन के लिए ज़रूरत होती है। जो आप जीरोक्स कॉपी दोगे ना, उसी को चेक करेंगे ओरिजिनल मार्कशीट के साथ कि आपके द्वारा जमा की गई जो सर्टिफिकेट्स है वो ओरिजिनल है या नहीं है, ठीक है भाई। सर जी अभी मेरी ग्रेजुएशन की डिग्री नहीं आई है तो उसकी भी ज़रूरत होती है।
हाँ देखिए मैम, यदि आप सिर्फ सहायक शिक्षक के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आप बारहवीं, दसवीं, बारहवीं और डीएलएड की योग्यता वहाँ पर शो कर सकते हैं। और यदि आप शिक्षक के लिए भी आवेदन कर रहे हैं उस स्थिति में आपको स्नातक की डिग्री की ज़रूरत होती है। ठीक है, टीटी तो बताया नहीं, हाँ टीटी बताने की ज़रूरत नहीं है, वो आप सभी जान रहे हैं बिना TET के होता नहीं है, है ना, टाइपिंग मिस्टेक्स था। चलिए, वेरिफिकेशन को कैसे करना है समझ में नहीं आया। देखिए मैंने कहा वेरिफिकेशन को पहले से नहीं बनवाना है भाई, जब वेरिफिकेशन वक्त आएगा, ठीक है, तो अनुप्रमाणन फॉर्म के लिए अब जब शासन द्वारा दिशा निर्देश जब जारी होगा विभाग द्वारा, तब आपको ये जो जरूरी दस्तावेज है उसको कंप्लीट करना है। बाकी जितनी भी दस्तावेज हमने बताया है उसको आप कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है भाई, जरूरी है। कास्ट सर्टिफिकेट ऑफलाइन वाला है सर तो कोई भी इशू नहीं होगी दिनेश सर। यदि आपके पास ऑफलाइन वाला कास्ट, कास्ट सर्टिफिकेट है, जाति प्रमाण पत्र है, तो वो भी मान्य है। जरूरी नहीं है भाई कि ऑनलाइन वाला ही मान्य होगा, लेकिन याद रहें अब ऑफलाइन नहीं बनता है, अब जाति और निवास ऑनलाइन ही बनता है। तो जो अभी वाले साथी होंगे ना उनका ऑनलाइन ही चलेगा, और जो बहुत पहले का पढ़ाई किए होंगे, जिनका पहले से ही ऑफलाइन वाला है, उनका ऑफलाइन ही चलेगा। ठीक है, तो इस बात को ध्यान देना भाई। ठीक, अम, सर मेरा संविदा में है तो भी एनओसी लगेगा। देखिए संविदा कर्मचारियों के लिए क्या प्रक्रिया है उसके लिए आपको कंप्लीट जो विभागीय विज्ञापन का अवलोकन करना पड़ेगा साथियों, ठीक है, क्योंकि इसमें संविदा के लिए भी एनओसी लगता है भाई, संविदा के लिए भी एनओसी लगता है। टीटी का ऑनलाइन वाला मार्कशीट है, ओरिजिनल नहीं चल जाएगा। ओरिजिनल, सर ओरिजिनल मार्कशीट भी निकल रहा है भाई, आप सभी निकलवा के रखिए। टीटी की ओरिजिनल मार्कशीट को भी निकलवा के रखिए, क्योंकि सबका ओरिजिनल मार्कशीट आ चुका है। एक साथी का प्रश्न है कि सर CTET में इंग्लिश सब्जेक्ट नहीं लिया हूँ, संस्कृत लिया हूँ और CTET क्लियर किया हूँ, तो कोई समस्या नहीं है सर। यदि आप संस्कृत विषय से TET पास हो या किसी भी विषय से TET पास रहें, आप शिक्षक भर्ती में 100% पात्र हो, दो मत वाली बात नहीं है।
ठीक है भाई, टीटी क्या कहता है कि टीटी का एक ही नियम है, वहाँ पर आपका लैंग्वेज होना चाहिए। दो लैंग्वेज की बात करता है TET, ठीक है। फर्स्ट लैंग्वेज में आपकी मदर लैंग्वेज में हिंदी आ गया है और सेकंड लैंग्वेज में आप कुल 18 से 20 भाषाओं में से कोई सा भी भाषा आप चयन कर सकते हो। आपने संस्कृत चयन किया, कोई अंग्रेजी चयन करता है तो कोई उर्दू, मराठी, पंजाबी, है ना, तो 100% पात्र हैं भाई, कोई समस्या नहीं है। सर मेरा डीएलएड और बीएससी दोनों को एक ही साल किया हूँ। देखिए भाई, यदि दोनों रेगुलर हैं तो यह गैर गैर कानूनी हो जाएगा, याद रखेंगे। एक आपका रेगुलर होना चाहिए और एक प्राइवेट होना चाहिए। यदि दोनों समान होगा तो ऐसी स्थिति में आपको समस्या का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है, रेगुलर दोनों नहीं हो। चलिए CTET में हाँ ये समस्या हो गई है हमारी। हाँ सर जी, मेरा निवास प्रमाण पत्र में शिक्षा हेतु पेन से लिखा गया है जो ऑफलाइन बनवाया था। अगर निवास प्रमाण पत्र अभी का है सर तो फिर से निवास बनवा लीजिए, कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है। चलिए सर, मेरा एडमिट कार्ड डाउनलोड करके नहीं रखी हूँ, कैसे करूँ सर? देखिए मैंने शुरू में ही कहा था आप सभी को कि आप लोग एडमिट कार्ड जारी, रिजल्ट एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड करके रखिए, उसको हार्ड कॉपी में निकाल के रखिए। आपके पास तो होगा प्रश्न पत्र के साथ, सभी उसको संभाल के रखिए, आपके वेरिफिकेशन के वक्त ये सब काम आएगा साथियों, ठीक है। बाद में बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ जाता है और आप लोग बाद में ही पछताओगे, इसलिए मैं शुरू में ये सभी चीज़ें आपको पहले से बता रहा हूँ। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लेटर वर्तमान पते पर भरेंगे, वर्तमान पते पर भर सकते हैं। देखिए ऑनलाइन प्रोसेस जब हुआ था साथियों तो इसमें देखो आप वर्तमान पता पर भरेंगे तभी तो आपके पते पर नियत समय में पहुंच पाएगा ना। अगर वहां से कुछ भी अगर आपको भेजा जाता है उस स्थिति में, ठीक है। रोजगार पंजीयन में डीएड बीएड ऐड होना जरूरी होगा कि नहीं? देखिए डीएड बीएड तो ऐड होता है, लेकिन रोजगार पंजीयन पिछली बार की भर्ती में जरूरी नहीं था भाई। अब रोजगार पंजीयन की कमी की वजह से किसी भी साथी को अपात्र नहीं किया जा सकता, इस बात को याद रखना।
पूर्व में एक साथी को अपात्र किया गया था, जब उन्होंने याचिका दायर किया तो उनको पात्र किया गया। यदि आपके पास रोजगार पंजीयन नहीं है तो सिर्फ रोजगार पंजीयन के लिए आपको नौकरी से वंचित नहीं किया जा सकता। शासन रोजगार पंजीयन इसलिए करता है ताकि उनको पता चल सके कि हमारे प्रदेश में कितने बेरोजगार हैं। समझ रहे हैं ना? अगले सवाल है, बीएड लास्ट ईयर का ओरिजिनल मार्कशीट लगेगा कि नेट कॉपी? मैम उस समय आपके ओरिजिनल मार्कशीट आ जाएगा, कोई समस्या नहीं होगी भाई। एक से डेढ़ माह बचा हुआ है, सबकी मार्कशीट आ जाएगी। नहीं आएगी तो ओरिजिनल मार्कशीट भी इशू होगी, क्योंकि वर्तमान में सभी विभाग भी इस बात से अवगत हैं, शिक्षा विभाग भी अवगत हैं, सभी जल्दी से रिजल्ट दे रहे हैं, है ना, तो कोई समस्या नहीं। सर जी ट्वेल्थ के बाद डीएलएड नहीं किए, इस एक साल गैप हुए तो क्या गैप? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है जी, नौकरी में गैप से मतलब नहीं होता साथियों, है ना भाई। नौकरी में किसी भी तरह का गैप सर्टिफिकेट नहीं लगता, ये अफवाह है, है ना। यहाँ नौकरी करना है आपको, आपकी समस्त दस्तावेज कंप्लीट होना चाहिए, आपके गैप से आपने कितना ब्रेक लिया है उनसे मतलब नहीं है, ठीक है भाई। चलिए उसके बाद देखिए, इस बार दो पेज में निकला था एडमिट कार्ड, एक को वहाँ जमा किए होंगे सेकंड पेज को। देखिए एडमिट कार्ड भाई आप तो सभी जान रहे हैं कि एडमिट कार्ड क्या है ना। चलो काफ़ी सारे साथी आ, आंसर देखिए भाई, बीएससी बीएड तो मेरा डिग्री मान्य है। देखिए और मैं एक बात यहाँ पर बता दूं, कई साथी पूछते हैं कि सर मैं सीवी रमन यूनिवर्सिटी से किया हूँ, कलिंगा यूनिवर्सिटी से किया हूँ, मेरा मान्य होगा कि नहीं होगा? तो भाई सबका मान्य है साथियों, यदि आपने सही तरीके से किया होगा और आप पंजीकृत है वहाँ, है ना, आपने वहाँ पंजीकृत हैं आप उस यूनिवर्सिटी में, तो आप सौ प्रतिशत पात्र हैं भाई शिक्षक भर्ती के लिए। यदि आपने फर्जी तरीके से बनवाया है और आप वहाँ नामांकन ही आपका फर्जीकृत है और ऐसी स्थिति में छानबीन है होगी तो आप फंस सकते हो। लेकिन आपने यदि सही तरीके से एडमिशन लिया है, तीन साल पढ़ाई किया है, तो आप बिल्कुल निसंदेह पात्र हैं। ठीक है, तीन साल पुराना नहीं, अभी बनवा के रख लीजिएगा, सौ पचास रुपये में बन जाता है भाई आय प्रमाण पत्र। देखिए लगता तो नहीं, लेकिन पिछली बार मांगा गया था, इसलिए समस्या का समाधान या समस्या का सामना न करना पड़े, इसके लिए हो सके तो आप जरूर कोशिश करें। सर जैसे अच्छा दर्ज, अच्छा जैसे फिर दर्ज रहेगा तब क्या करना पड़ेगा, सवाल समझ में नहीं आया सर। अभी वक्त है भाई, सबका रिजल्ट आ जाएगा, चिंता करने की बात नहीं है। और टीटी के भी सर्टिफिकेट देना है, मैं मेंशन नहीं कर पाया हूँ साथियों, ठीक है भाई। तो सभी साथी बिल्कुल टेंशन में ना रहें भाई। सर मेरे एडमिट कार्ड में स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, सर नेम में एक ही जगह। देखिए आप लोग मिस्टेक ये समझ में नहीं आता साथियों। देखिए मिस्टेक हुआ था तो व्यापम द्वारा उस मिस्टेक को सुधारने के लिए समय भी दिया हुआ था, आप जान रहे हैं, रीओपन हुआ था ताकि आप उन मिस्टेक्स को क्लियर कर सकें। फिर भी आप सभी साथी बाद में आपको वेरिफिकेशन में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, आपके यदि रिजल्ट मैच नहीं खाएंगे, आपके मार्कशीट मैच नहीं खाएंगे तो आपको समस्या हो सकती है भाई। इसके लिए आप उस समय आपको एफिडेविट देना पड़ सकता है। सर राजपत्रित अधिकारी की साइन कोई भी जिले का, हाँ कोई भी जिले का चल जाएगा, लेकिन याद रखें वे जिस भी राजपत्रित अधिकारी से आप सिग्नेचर करवा रहे हैं वो आपको जानता हो भाई, कम से कम पाँच साल से वो आपको जानता हो, है ना, ये जरूरी है, ठीक है। राजपत्रित अधिकारी किसी भी जिले से, छत्तीसगढ़ में या आप किसी भी जगह से करवा रहे हो तो वो मान्य है, कोई समस्या नहीं। सर 2014 में कास्ट सर्टिफिकेट बना है, ऑफलाइन वाला है, चलेगा इंदु मैम, कोई भी समस्या नहीं होगी, चलेगा। जो ऑफलाइन है वो भी चलेगा, पुराना है आप पहले का पढ़े हैं तो समस्या नहीं है, ठीक है, घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है। हाँ ऑफलाइन चलेगा, कोई समस्या नहीं। आत्मानंद में कार्यरत हैं, अगर संविदा में तब भी एनओसी लगेगा क्या सर? एनओसी लगेगा जी, बिल्कुल एनओसी लगता है। किसी भी विभाग में आप कार्यरत हो, चाहे प्राइवेट सेक्टर में भी आप कार्यरत हो, है ना, तो उसके नियम आप देख लेंगे एक बार, कंप्लीट डिटेल्स। रोजगार पंजीयन जरूरी नहीं था, पिछली बार की भर्ती के आधार पर हमने बताया हुआ है, ठीक है। टीटी अनिवार्य है भाई, टीटी को हमने ध्यान नहीं दिया। डियर सर जनरल और देखिए कैटेगरी, यहाँ पर आरक्षित कैटेगरी की मैं बात करूँ तो हमने वीडियो बना रखा है भाई, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। बार बार एक ही चीज़ को तोड़ मरोड़ के पेश करना मज़ा नहीं आता साथियों, है ना।
चलिए, हाँ, और है वेरिफिकेशन के बाद मेरिट निकलता है क्या सर? हाँ, देखिए आप सभी का रिजल्ट जारी होगा, ठीक है भाई। अब रिजल्ट में मेरिट निकलता है ऐसा नहीं, पिछली बार क्या हुआ था, सबका रिजल्ट जारी होने के बाद आप लोग, इस बार भी वही हाल होगा। रिजल्ट जारी होने के बाद आप लोग फॉर्म भरेंगे, ऑनलाइन फॉर्म भराया जाएगा और ऑनलाइन फॉर्म के बाद ही क्लियर हो पाएगा, ठीक है, किसका चयन होता है। लड़की को मैरिज के बाद निवास पति के यहाँ का लगेगा कि पिता के यहाँ का? देखिए सर, यदि आप पति के यहाँ, पिता का यहाँ का दे रहे हो तो आपके निवास तो वही है, लेकिन आप आवेदक में किसका नाम भरे हो आवेदन करते समय, उस पर आपको ध्यान देना होगा भाई, ठीक है। आपको ध्यान देना होगा आवेदन करते समय आपने किसका नाम वहाँ पर मेंशन किया था, ठीक है भाई। जाति निवास ऑफलाइन वाला भी चलेगा, कोई समस्या नहीं है। बीएड और CGTET का भी डॉक्यूमेंट तैयार होता है। आ, सर डॉक्यूमेंट तैयार का मतलब ये है आप सभी चीज़ें रेडी रखिए। ऐसे ऐसे लोग भी रहते हैं, समय आने पर खोजते हैं कहाँ गया मेरा CGTET का सर्टिफिकेट नहीं मिल रहा है, कहाँ गया। हड़बड़ाहट, हड़बड़ी में गड़बड़ी होना लाजमी है भाई, इसलिए सभी चीज़ें पहले से रखिए, है ना, ताकि कोई भी समस्या का सामना न करना पड़े। चलिए, आई होप कि आप में से बहुत सारे साथी जिनका सवाल वास्तव में उचित था, हमने उन सवालों के जवाब देने का प्रयास किया है। इस वीडियो में इतना ही साथियों, जो भी सवाल रहेगी बिल्कुल आप कमेंट में पूछेंगे, सभी सवालों के जवाब हम देने का प्रयास करेंगे। देख सकते हैं हमारे पास प्रतिदिन आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है कम से कम दो से तीन सौ मैसेजेस आ रहे हैं, और यही वजह है साथियों कि आप में से हम सभी के सवालों के जवाब भी नहीं दे पाते हैं, उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे। इसलिए हम मुख्य मुख्य सवालों को लेकर इस वीडियो को बनाने का प्रयास किया है ताकि आपको उन सवालों के जवाब मिल सके जिन सवालों को लेकर आप समस्या में थे, आप सोच में थे। चलिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।